Hi winners, I hope you all are well. This side rajeev anand. Winners, इस वीडियो में आप लोगों के साथ बात करने आया हूं कि अगर आप crypto में जब ट्रेडिंग करते हो तो crypto में ट्रेडिंग करते टाइम पर आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है, आपको क्या चीजें पता होनी चाहिए अगर आप कोई भी crypto कॉइन बाय करने जा रहे हैं या कोई भी crypto टोकन अगर आप कोई बाय करना चाहते हैं तो आपको उससे रिलेटेड कितने नंबर ऑफ पॉइंट्स के बारे में ध्यान होना चाहिए। देखिए, सबसे पहले मैं आपको ना थोड़े बहुत क्रिप्टोज के नाम बताता हूं जिससे आपको ना एक नॉलेज मिलेगी कि क्रिप्टोज एग्जैक्टली अवेलेबल हैं तो आपको किस टाइप की crypto के अंदर एक अच्छा फ्यूचर दिखाई दे सकता है। आपने ध्यान से कभी सोचा हो तो cryptocurrency जो ये पूरा कंसेप्ट है, ये पूरा का पूरा कंसेप्ट जो है वो किस टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड है। उस टेक्नोलॉजी का नाम भी आप हो सकता है आप लोगों ने सुना हो, उस टेक्नोलॉजी का नाम है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी। यानी कि जब भी कोई crypto कॉइन लॉन्च हुआ तो वो कहीं ना कहीं पर अगर अपनी लॉन्चिंग के साथ ही अपनी ब्लॉकचेन एप्लीकेशन बनाकर, अपनी ब्लॉकचेन बनाकर मार्केट में आया तो इस चीज से क्लियर हो जाता है, कंफर्म हो जाता है कि उस crypto का फ्यूचर है। जैसे अगर मैं आज की डेट में बात करूं कितने नंबर ऑफ ऐसे crypto कॉइन है जो टॉप लेवल पर चल रहे हैं, जो आपको वर्ल्ड की टॉप ट्वेंटी crypto करेंसीज में दिखते हैं। bitcoin नंबर वन, खुद की ब्लॉकचेन, सब कुछ खुद का। binance नंबर थर्ड पे, खुद की ब्लॉकचेन है, binance coin. Number second ethereum, खुद की ब्लॉकचेन है। एवलांचे इस टाइम पर आई थिंक इलेवेंथ या ट्वेल्थ रैंक पे चल रहा है, ए वी ए एक्स उस crypto कॉइन का नाम है, उनकी खुद की ब्लॉकचेन है। solana, cardano, ये ऐसे क्रिप्टोज हैं जिनकी खुद की ब्लॉकचेन है। अब एक कमाल की चीज आप ये देखिए कि एक crypto जब लॉन्च हुआ, उन्होंने लॉन्चिंग के टाइम पर अपनी ही ब्लॉकचेन बनाकर फाइनली अपना कॉइन लॉन्च किया। ऐसी क्रिप्टोज के अंदर इन्वेस्ट करने में आपको बहुत अच्छा फ्यूचर मिल सकता है। और अगर पिछले एग्जांपल भी आप लोग बात करो तो bitcoin में जिन लोगों ने आज से दो साल पहले भी इन्वेस्ट, इन्वेस्ट किया था, या दो साल पहले भी छोड़ो, आज से ढाई महीने पहले भी जिसने bitcoin में इन्वेस्ट किया था उसको भी अच्छी खासी रिवेन्यू, अच्छा खासा वैल्यू जो वो bitcoin से जनरेट होकर मिल चुका है। ethereum की भी बात करें तो ethereum में पिछले ढाई महीने में इतना बड़ा चेंजेस नहीं आया, लेकिन फिर भी दस बारह परसेंट का रेवेन्यू जनरेट आसान से ethereum लोगों ने भी कर लिया जिन्होंने ethereum बाय करके रखे थे। आज अगर हम लोग कल की फ्यूचर की बात करें तो हमारे पास cardano, xrp और एवलांचे, एवलांचे ओवरऑल इस टाइम पर ग्यारह हजार के आसपास चल रहा है, लेकिन जब वो लॉन्च हुआ था अभी एक डेढ़ महीना पहले साढ़े छह सात हजार रुपए के बीच में था। तो एक ही महीने में आप ये देखें कि यार एक ऐसा crypto टोकन जो लॉन्च हुआ और साढ़े छह हजार से अचानक ग्यारह हजार रुपए पे चला गया, ऐसा क्या था? उनकी खुद की ब्लॉकचेन, उनकी ब्लॉकचेन के साथ ट्रांजैक्शन स्पीड bitcoin और ethereum के कंपैरिजन में सबसे फास्टेस्ट स्पीड है एवीएक्स की, एवलांचे की आज के टाइम पे। और अगर बात करें कि जब हम crypto की ट्रेडिंग करते हैं तो ट्रेडिंग करते टाइम पे सबसे पहला पॉइंट हमें यही देखना है। अब आता है दूसरा पॉइंट, किसी ने भी उठाकर अपना crypto टोकन लॉन्च कर दिया, क्योंकि आप भी जानते हैं crypto टोकन लॉन्च करना कोई बहुत बड़ा बात नहीं है, पांच मिनट लगते हैं। और शायद मैं पांच मिनट भी इसलिए बोल रहा हूं कि हो सकता है इंटरनेट की स्पीड या आपको कोई कंसेप्ट समझ ना आ रहा हो तो आपको पांच मिनट लगे, अदरवाइज पूरे पांच मिनट भी नहीं लगते, आप अपना crypto टोकन जो है वो लॉन्च कर सकते हैं। Launching is not the biggest part, the biggest part is आप जो crypto टोकन लॉन्च कर रहे हो आपका बेस क्या है, किस बेस के ऊपर आपने अपना crypto टोकन लॉन्च किया या ऐसे उठा के लॉन्च कर दिया। अब मैं आपको कुछ एग्जांपल देता हूं और इसी से आप समझ जाओगे कि जब हमें crypto trading करनी है तो किन किन चीजों का ध्यान रखना है। सबसे पहला पॉइंट, जो crypto कॉइन आप लॉन्च करने जा रहे हो उनका बेस क्या है, यानी कि सबसे पहले आपने देखा क्या उनकी खुद की ब्लॉकचेन है। दूसरा पॉइंट, जब आप crypto कॉइन कोई भी बाय करने जा रहे हो तो आपको यह देखना है कि उसका बेस मतलब उसका एनएफटी क्या है, क्या उन्होंने किसी एनएफटी बेस पे कोई crypto बनाया है। जैसे अगर मैं बात करूं, आज के टाइम पर बहुत सारे crypto कॉइन्स ऐसे भी हैं जिनकी खुद की एनएफटीज हैं, वो गेम खिलाकर कॉइन अर्न करते हैं। आप बहुत सारी गेम खेलते होगे, आपने पबजी खेली होगी, आपने टॉम एंड जेरी गेम खेली होगी, या जितने भी आपने डोरेमोन की गेम खेली होगी, ये जितने भी गेम्स हैं, इन गेम्स में जब यूथ या बच्चे या आप कोई भी जब वो गेम खेलते हैं तो गेम खेलते टाइम पे आपको कुछ टोकन और कुछ पॉइंट्स अर्न होते हैं। आज वही पॉइंट्स और वही टोकन जो है वो crypto कॉइन बन चुके हैं, crypto टोकन बन चुके हैं। आज आपकी वो जो पॉइंट है वो आपकी cryptocurrency बन चुकी है। एक ऐसी गेम आपने एक यूनिक आपने खेली, आपने अपना मोबाइल यूज किया, आपने आधा घंटा एक घंटा जो भी खेली, उसमें कितने भी लेवल आपने क्रॉस किए, एक लेवल क्रॉस करने के बाद आपने टेन थाउजेंड पॉइंट जो है वो अर्न किए और उस गेमिंग प्लेटफॉर्म ने अपनी एनएफटी लॉन्च करके, अपना नॉन फंजिबल टोकन लॉन्च करके और उसको crypto के अंदर लॉन्च कर दिया। मतलब उस गेमिंग के पास बहुत बड़ा एक बैकअप है, उसकी खुद की गेम होना। ये है स्ट्रॉन्ग एनएफटी। तो आपको दूसरा पॉइंट ये ध्यान रखना है कि जो भी crypto कॉइन आप परचेज करने जा रहे हो उनका बैकएंड मतलब स्ट्रॉन्ग एनएफटी है या नहीं है। एनएफटी कुछ भी हो सकता है, जैसे एक skin care based company American की, उनका खुद का कॉइन है, वो पंद्रह साल से मार्केट के अंदर स्किन केयर से रिलेटेड प्रोडक्ट बेच रहे हैं। आज उन्होंने अपने ही प्रोडक्ट को एनएफटी बना दिया और उन्होंने अपना crypto कॉइन लॉन्च कर दिया। बेस अच्छा है। अगर कहीं ना कहीं पर बात करें, अगर मैं एक आपको और crypto कॉइन की बात करूं, एक्साई infinity, A X I E infinity, आप अगर इस crypto कॉइन के बारे में देखेंगे ना तो इस crypto कॉइन की जब आप डिटेल सर्च करेंगे, coin market cap पे आप देख सकते हो, कॉइन गेको पे आप देख सकते हो, हर कॉइन की डिटेल आपको वहां मिल जाती है। तो अगर मान लीजिए आप coin market cap आपने ओपन की, मोबाइल ऐप इंस्टॉल की, या आपने अपने डेस्कटॉप पे coin market cap को ओपन किया, उनकी जो वेबसाइट है coin market cap dot com, वहां पर जाके आपने XI infinity, A X I E infinity को सर्च किया। जब आप उसके डिटेल में जाएंगे ना नीचे, तो आपको एक डिटेल के अंदर एक सेक्शन ये दिखेगा कि वो एग्जैक्टली मैं क्यों बोल रहा हूं। एक्साई इन्फिनिटी जो ये टोकन है या जो ये crypto कॉइन है, ये प्रॉपर एक गवर्नेंस बेस्ड कॉइन है। ये वर्डिंग लिखना कि ये crypto एक गवर्नेंस बेस्ड crypto है, यही अपने आप में एक सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। गवर्नेंस चाहे किसी भी कंट्री की हो, लेकिन वो गवर्नेंस ही होती है। तो एक गवर्नेंस बेस्ड कॉइन है, तो वहीं पर आपको एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट दिख गया। ऐसे ही आपको पॉइंट की ना, जब भी आप crypto कॉइन जो मतलब जो बाय करना चाहते हैं, उसकी एक बार डिस्क्रिप्शन में जाके जरूर ये रीड करें कि ये पॉइंट जो कॉइन है, इस कॉइन का बेस क्या है, क्या इनके पास स्ट्रॉन्ग एनएफटी है, अगर इनकी एनएफटी है तो एनएफटी क्या है, गेमिंग प्लेटफॉर्म का है, मेटावर्स है, या कोई अपनी ब्लॉकचेन है।
ध्यान से अगर आप समझने की बात करें तो crypto is all about a marketing strategies. आज मैं आपको मार्केटिंग के भी दो एग्जांपल देता हूं। वर्ल्ड के दो सबसे टॉप रूमर क्रिप्टोज कौन से हैं? टॉप 15 पोजीशन के अंदर उनका नाम आ रहा है, dogecoin और shiba inu. ये क्यों? dogecoin जब लॉन्च हुआ या जब shiba inu लॉन्च हुआ, इन दोनों के पास कोई स्ट्रॉन्ग एनएफटी नहीं थी, कोई स्ट्रॉन्ग बेस नहीं था, कोई ब्लॉकचेन नहीं थी। अब जाकर shiba inu कम्युनिटी के जो है, shiba inu की तरफ से जो बहुत सारे रूमर्स आ रहे हैं या बहुत सारी बातें चल रही हैं कि shiba inu आने वाले टाइम में अपना खुद का ब्लॉकचेन लेकर आने वाला है, हो सकता है dogecoin भी लेकर आ जाए। एलन मस्क के नाम पर बहुत सारे ऐसे कॉइन्स लॉन्च किए गए टाइम टू टाइम। ये है क्या? Marketing hype. सो अब देखो, आपने अपना टोकन बनाया और अगर आपके पास मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज है, आप अपने टोकन को वायरल कर सकते हो, आप अपने टोकन को पूरे इंडिया में लोगों तक पहुंचा सकते हो, आप मार्केटिंग हाइप क्रिएट कर रहे हो और उस मार्केटिंग हाइप के चक्कर में बहुत सारे लोगों ने आपके टोकन को बाय करना स्टार्ट कर दिया। कहीं ना कहीं पर जब आपके पास एक स्ट्रॉन्ग होल्डर बेस बन गया। एक एग्जांपल समझने की कोशिश कीजिए, एक crypto टोकन आपने लॉन्च किया और आपकी लॉन्चिंग के दो महीने के अंदर आपके टोकन को इंडिया में या वर्ल्ड वाइड एक लाख लोगों ने ले लिया। एक लाख लोगों ने मतलब आपके टोटल crypto टोकन के जो होल्डर्स हैं वो एक लाख हो चुके हैं और एक लाख लोगों ने चाहे एवरेज एक ही हजार रुपए लगाया हो, यानी कि एक लाख गुना एक हजार, इससे मल्टीप्लाई करके देख लीजिए, आपके पास आपकी क्रॉप जो टोकन है उसकी वैल्यू आ जाएगी। तीन महीने में आपने एक टोकन लॉन्च किया और इतनी ज्यादा मार्केटिंग हाइप क्रिएट की थ्रू सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स। आपने ट्विटर पे टाइम टू टाइम एक पूरी टीम बिठाकर आपने ट्विटर पे रेगुलर आपका हर एक घंटे में उस कॉइन से रिलेटेड या उस crypto से रिलेटेड अपडेट आ रहा है। फेसबुक पर डेली आप कंटेंट अपलोड कर रहे हो, स्पॉन्सर्ड एड चल रही है, यूट्यूब पे आपकी दस, पंद्रह, बीस, पचास, सौ वीडियोस आ चुकी हैं और हर वीडियो के ऊपर आपने इतना प्रमोशन बजट लगा दिया कि वो कॉइन दो महीने में इतना बड़ा उसकी मार्केटिंग हाइप बन गई without a base, without a NFT, without blockchain, without any kind of D, कहीं any kind of supporting of application, कोई सपोर्ट नहीं, कुछ नहीं, सिर्फ मार्केटिंग हाइप के बेस पे आपने क्या किया, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को यूज करके उसको इतना वायरल कर दिया कि एक लाख लोगों ने, सिर्फ एक लाख लोगों ने एक एक हजार रुपए लगाकर उस crypto कॉइन को बाय कर लिया। तीन महीने बाद आपके crypto टोकन का क्या बन गया, एक स्ट्रॉन्ग बेस बन गया। उस बेस के ऊपर आप किसी ना किसी एक्सचेंज को बोल सकते हो, किसी ना किसी एक्सचेंज के ऊपर अपने कॉइन को लिस्ट करा सकते हो। और जिस दिन आपका आ, आ, किसी भी एक्सचेंज के ऊपर, चाहे कॉइन स्विच कुबेर है, चाहे डीसीएक्स है, चाहे वजीर एक्स है, चाहे कॉइन स्टोर है, चाहे binance है, किसी भी एक्सचेंज के ऊपर अगर आपका कॉइन लिस्ट हो गया with a base of holders, कहीं ना कहीं वो कॉइन पब्लिकली एक्सचेंज पर आ गया, कहीं ना कहीं वो कॉइन पब्लिकली आ गया। उसका प्राइस इंपॉर्टेंट नहीं है। इसका सबसे बड़ा एग्जांपल shiba inu है।
shiba inu जब लॉन्च हुआ कोई बेस नहीं था shiba inu का, लेकिन इतनी बड़ी मार्केटिंग हाइप, इतना बड़ा मतलब नाम एलन मस्क का यूज करके dogecoin के साथ, dogecoin किलर है shiba inu, और दुनिया भर के जो है इसके होल्डर्स बन गए। और आज की डेट में 10 लाख से ज्यादा होल्डर हो चुके हैं shiba inu के। बेस आज भी नहीं है, लेकिन आज बेस बनता जा रहा है बिकॉज इतने होल्डर हो गए। सब होल्डर्स अब एक दूसरे के साथ जब ट्वीट करते हैं, एक दूसरे के फेसबुक बना वीडियोस बना रहे हैं, यूट्यूब पर वीडियोस बना रहे हैं, तो उससे हो क्या रहा है, पूरे वर्ल्ड में ये cryptocurrency इतनी फेमस हो चुकी है कि सारी टॉप एक्सचेंज पर वर्ल्ड वाइड आज ये crypto आ चुकी है। सारी टॉप एक्सचेंज, आप क्रैकन की बात करो, रॉबिनहुड पे ऑलरेडी बात कर रहे हैं, binance की बात करो, कॉइन डीसीएक्स की बात करो, अगर इंडिया की बात करें coin DCX most supportable largest exchange in coin coin DCX है इंडिया में, उस पर चल रहा है, वजीर एक्स पे चल रहा है। इजीली आप अपनी आईडी को, अपना जो भी इनकी फॉर्मेलिटी है उसको कंप्लीट करो और आप वजीर एक्स से जाके shiba inu बाय कर लो। कोई ज्यादा फंडा नहीं है। मतलब आज आपको अगर ट्रेडिंग करनी है, बाय करनी है, तो किसी और के ऊपर डिपेंड रहने की जरूरत नहीं है, जैसे आज से 3 साल पहले होता था। लोगों को bitcoin लेना था, इतना रूमर मचा bitcoin से रिलेटेड, लोगों ने bitcoin लेने के लिए दूसरे लोगों के अकाउंट में पैसे डाल दिए, उनके नाम से bitcoin आया ही नहीं और वो लोग फ्रॉड करके भाग गए। ऐसा सच में हुआ है, आप भी जानते हैं, और हो सकता है आपके साथ भी हुआ हो। अगर कोई मेरी वीडियो वहां तक पहुंच गई, जिस इंसान को जिसने bitcoin दूसरे के कहने पर परचेज तो कर लिया था 40-50 हजार रुपए का, और आज वो देख भी रहा है यार bitcoin तो 50 लाख रुपए का हो गया, यानी कि मेरे लगाए हुए 40,000 आज 50 लाख रुपए के हो गए 3 साल के अंदर। लेकिन आज वो 40,000 लगाए कहां थे, जिसके पास लगाए थे वो तो बंदा ही नहीं मिल रहा आज आपको। ये एक सबसे बड़ी दिक्कत है cryptocurrency के अंदर, क्योंकि लोगों को समझ ही नहीं आती थी। आज तो फिर भी पब्लिकली सब कुछ अवेलेबल है आपके सामने, लेकिन आज भी लोगों को cryptocurrency के बारे में समझ कुछ नहीं आ रहा। तो crypto trading करते वक्त इन सब बातों का ध्यान जरूर रखें। ये बातें इसलिए ध्यान रखनी जरूरी है क्योंकि अगर आप देखिए, गड़बड़ कभी भी हो सकती है। crypto डिसेंट्रलाइज प्लेटफॉर्म है, कहीं कहीं कोई कंट्रोल तो है नहीं, कोई कंट्रोल पॉलिसी नहीं, कोई कुछ नहीं। अब इंडिया के अंदर भी इतना बड़ा जब रूमर बचा तो अब इंडियन गवर्नमेंट भी इसके आ, मतलब फेवर में फेवर में ही बोलूंगा कि रेगुलेशन लेकर आ रही है। चाहती तो इंडिया बैन कर सकती थी, लेकिन इतने होल्डर्स हो चुके हैं, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का सपोर्ट है, तो कहीं ना कहीं पे इंडियन गवर्नमेंट ने भी अपने सारे पर्सन्स का, जितने भी लोग हैं, 10 लाख लोग जो हैं, उन सबका फेवर करते हुए ठीक है रेगुलेट करना अच्छा समझा। तो फाइनली अब रेगुलेशन हो रहा है। वो रेगुलेशन में भी अब आपके पास 15-20 दिन में और एक महीने में, इसी दिसंबर में रिजल्ट भी आ जाएगा कि इंडिया किस तरीके से प्रॉपर रेगुलेट कर रही है, क्या कौन कौन सी नंबर ऑफ cryptocurrencies जो है वो आप इजीली बाय ट्रेड कर सकते हो। तो कहीं ना कहीं पर आज लोगों में डर भी है, ले या ना ले, क्या पता कुछ गड़बड़ ना हो जाए। देखो गड़बड़ हो सकती है, सीधी साफ बात। ये एक ऐसा कंसेप्ट है, ये एक ऐसा नाम है विच इज अनप्रिडिक्टेबल. वैसे देखा जाए तो हर चीज अनप्रिडिक्टेबल है, लेकिन फिर भी कुछ लिमिट तक वो प्रिडिक्टेबल होती है। जैसे स्टॉक मार्केट की बात करो, अनप्रिडिक्टेबल है, पता नहीं कौन सा शेयर कब चढ़ जाएगा, लेकिन उसके पीछे ना बहुत बड़े रीजंस छुपे हैं कि एकदम कैसी वैल्यू बढ़ जाएगी, तो आप कहीं ना कहीं प्रोडिक्ट कर सकते हो। और बहुत बड़े बड़े एनालिस्ट बैठे हैं हमारे इंडिया के अंदर जो स्टॉक मार्केट को पता नहीं दसों सालों से एनालाइज करते आ रहे हैं और उनकी एनालिसिस 60-70% तक बिल्कुल ठीक भी जाती है किसी भी शेयर से रिलेटेड। लेकिन cryptocurrency market is completely unpredictable और जब तक ये प्रिडिक्टेबल होगी ना तब तक पता नहीं हमारा सबका कितना नुकसान हो जाएगा। तो बी सेफ। ऐसा नहीं है कि उठाया पैसा मकान बेच दिया, ये बेच दिया, उठा के और सारा पैसा उठा के bitcoin लगा दिया, ऐसा नहीं करना है। जो थोड़ा बहुत बचा हुआ अमाउंट है और शौक है अगर crypto में काम करने का तो आप कर सकते हो, थोड़ा बहुत लगा दो। जो मैंने पॉइंट बताए इन पॉइंट को समझ समझ के थोड़ा बहुत लगा दो। चढ़ गया तो ठीक, अगर नुकसान हो गया तो कम से कम रोना ना पड़े, ध्यान रखना ये बात। ये सबसे बड़ा पॉइंट है cryptocurrency का, और इतना पब्लिकली आके कोई ये चीजें नहीं बताता है, तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं फ्यूचर है। फ्यूचर किस चीज का है? फ्यूचर ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का है। ध्यान से समझो, crypto का फ्यूचर है, crypto का फ्यूचर है। अरे भैया पहले चलने तो दो, पहले संभलने तो दो, पहले लोगों को समझने तो दो। हर कोई अपने पांच पांच हजार रुपए लगा लगा के crypto खरीदे जा रहा है और उसको पता कुछ है नहीं। मार्केटिंग हाइप सुनी, रूमर सुने, उठा के कॉइन परचेज कर लिया, और कॉइन जब परचेज कर लिया चुपचाप होल्ड करके बैठा है छह महीने एक साल तक। जब crypto का कहीं कंट्रोल नहीं, कोई बेस नहीं, कैसे कह सकते हो ये कॉइन बढ़ेगा या घटेगा? सोच के देखो। सौ लोग हैं जिन्होंने एक एक चीज आपको और बताता हूं crypto trading में जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, मार्केट कैप, मतलब कितने क्रिप्टोज बनाए गए। जब bitcoin था तो bitcoin के पास के बारे में सबको पता है 21 मिलियन bitcoin है, अब इससे ज्यादा नहीं बन सकते, इससे कम नहीं हो सकते। लेकिन अब तो रीइश्यूड कंसेप्ट भी आ गए। आप करेंसी लॉन्च करो, उसको फिक्स मत करो, उसको रीइश्यूड कर दो। बर्निंग भी आसान हो गई, माइनिंग भी आसान हो गई, अब रह क्या गया? तो ओवरऑल आज आप ये समझो कि कितनी भी क्रिप्टोज बनाई जा सकती हैं, कितनी भी क्रिप्टोज लॉन्च की जा सकती हैं, कितने भी crypto टोकन्स बनाए जा सकते हैं, लेकिन उनका बेस बनाना वो आसान बात नहीं है। आसान बात हो सकती है if you have marketing skills, if you have a strong NFT base, if you have a strong company base, तो बहुत आसान है। लेकिन अननेसेसरी कोई भी crypto लॉन्च हुई और उसकी दो चार वीडियो देख के उस crypto को खरीद लेना, इसको मैं ठीक नहीं समझता। और मुझे लगता है कि इस वीडियो देखने के बाद आप भी इसको ठीक नहीं समझेंगे, अगर आपका ट्रस्ट पांच सात परसेंट भी अगर मैंने गेन किया होगा तो। तो ऐसे ही और वीडियोस लेकर आता रहूंगा आप लोगों के लिए crypto के लिए, और एक अच्छी नॉलेज के साथ आप लोगों को crypto की सारी जानकारी टाइम टू टाइम देता रहूंगा। ऐसे ही मेरे साथ जुड़े रहिए। rajeev anand का यूट्यूब चैनल जो है, यही सेम यूट्यूब चैनल जिस पर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप मेरी ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पर मुझे फॉलो कर लीजिए। Thank you so much for watching this video.